इस वीडियो में आप डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के विज्ञान प्रश्न पत्र जो कि डीएलएड 2019 बैच के समय वर्ष 2020 में पूछा गया था, उसका कंप्लीट सोल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि 2019 बैच के सेकंड सेमेस्टर में पूछे गए सारे सब्जेक्ट्स के पेपर का सॉल्यूशन, इसके अलावा डीएलएड 2018 बैच और डीएलएड 2017 बैच के सेकंड सेमेस्टर में पूछे गए सभी प्रश्न पत्रों के कंप्लीट सॉल्यूशन को देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। आपको सभी बैच के सेकंड सेमेस्टर के प्रश्न पत्रों का डेडिकेटेड प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, जूल मात्रक है। ऑप्शन नंबर तीन, कार्य और ऊर्जा दोनों का इसका सही उत्तर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा गया था, रबी की फसल है। मक्का, ज्वार और बाजरा जो होता है वो खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है। चना रबी की फसल के अंतर्गत आता है। प्रश्न में आपके रबी की फसल के बारे में चर्चा की गई है, इस वजह से दूसरे का ऑप्शन नंबर चार चना सही उत्तर होगा। तीसरा प्रश्न पूछा गया था, चंद्र ग्रहण की घटना होती है। चंद्र ग्रहण के दिन पृथ्वी जो होता है वो चंद्रमा और सूर्य के बीचों बीच आ जाता है, जिसकी वजह से सूर्य की जो रोशनी होती है वह चंद्रमा पर नहीं पड़ पाती है और ये पूर्णिमा के दिन होता है। तो तीसरे प्रश्न में पूछा गया था चंद्र ग्रहण की घटना कब होती है, तो ऑप्शन नंबर टू पूर्णिमा के दिन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बात करेंगे चौथे प्रश्न की। चौथा प्रश्न था, डीपीटी के टीके से बचाव होता है। देखिए, डिप्थीरिया में भी डीपीटी का टीका लगता है, काली खांसी में भी लगता है और टिटनेस में भी लगता है। तो चौथे का ऑप्शन नंबर चार उपयुक्त तीनों का सही उत्तर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न पूछा गया था, सी ए एस ओ फोर में कैल्शियम की संयोजकता है। कैल्शियम का अगर बात किया जाए तो इसका परमाणु क्रमांक 20 होता है और परमाणु विन्यास जब आप देखेंगे तो होगा दो, आठ, आठ और दो, यानी अंतिम संयोजी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं। और संयोजकता क्या होती है कि अंतिम संयोजी कक्षा में ऑक्टेट यानी कि आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण करने के लिए जितने इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण किया जाता है या फिर जितने इलेक्ट्रॉनों का त्याग किया जाता है वहीं उस परमाणु की संयोजकता कही जाती है। अब यहाँ पर देख लीजिए कि लास्ट संयोजी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन आ रहे थे तो उसको ये त्याग करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेगा। तो इस कंडीशन में सीए की संयोजकता कितनी हो जाएगी, त्यागने में प्लस इलेक्ट्रॉन मतलब प्लस चार्ज चढ़ता है, जितने इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उतना प्लस उस पर चार्ज चढ़ेगा। तो सीए का कितना हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन था, दो को त्याग देगा तो इसकी संयोजकता कितनी हो जाएगी, प्लस टू हो जाएगी, यानी पांचवें का ऑप्शन नंबर टू सही उत्तर हो जाएगा। बात करेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की। छठवां प्रश्न पूछा गया था, नाभिकीय ऊर्जा किसे कहते हैं, इसका उपयोग क्या है। तो अधिक भार वाले तत्वों के समस्थानिकों के नाभिक पर जब न्यूट्रॉन का बौछार किया जाता है तो इसके फलस्वरूप नाभिक टूटने लगते हैं और नवीन तत्वों का निर्माण होने लगता है, जिसके फलस्वरूप अत्यधिक भारी मात्रा में ऊर्जा का निष्कासन होता है, जिसको नाभिकीय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। अगर इसके उपयोग की बात की जाए तो नाभिकीय विकिरण में चिकित्सकीय क्षेत्र में रेडियोथेरेपी में किया जाता है, विद्युत के उत्पादन में और विस्फोटक के निर्माण करने में नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। सातवां प्रश्न पूछा गया था, प्रथम वर्ग के उत्तोलक के उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए। प्रथम वर्ग के उत्तोलक में भार और आयास के बीच में आलंब होता है। भार क्या होता है? जिस पर कार्य किया जाता है, और आयास क्या होता है? जो बल लगाया जाता है। अगर इसके उदाहरण की बात की जाए तो कैंची, इसके अलावा सीसा, झूला जो होता है और प्लास जो होता है, ये सभी प्रथम वर्ग के उत्तोलक के उदाहरण हैं। कैंची आप देखिए बीच में आलंब होता है, जिसके परिता मतलब जिसके चारों तरफ वो मूव करता है, और एक तरफ जिधर से कैंची से काटा जाता है कपड़ा, उस पर कार्य किया जा रहा है, यानी वो भार है, और जहाँ से हाथ से हम लोग दबाते हैं वो आयास है, यानी वहाँ से बल लगाया जा रहा है, और आलंब कहाँ है? बीच में है। तो कैंची प्रथम वर्ग के उत्तोलक का उदाहरण होगा। आठवां प्रश्न पूछा गया था, जल में घुलनशील तथा वसा में घुलनशील विटामिन के दो दो उदाहरण लिखिए। वसा की अगर बात की जाए तो इसमें ए डी ई के विटामिन घुलनशील होता है। इसको याद रखने के लिए आप इसका सीक्वेंस बदल सकते हैं, के ई डी ए कर देंगे तो कीड़ा, याद रखिएगा कीड़ा जो होता है वो वसा में घुलनशील होता है। आपसे दो विटामिन का नाम पूछा गया था तो कोई भी आप लिख सकते थे, ए डी ई के में से कोई भी एक लिख सकते थे। दूसरा, जल में घुलनशील अगर वसा की बात की जाए तो सिर्फ बी और सी विटामिन जल में घुलनशील होता है। आपसे दो दो नाम पूछे गए थे। नौवां प्रश्न पूछा गया था, जल प्रदूषण के मुख्य कारण लिखिए। यह प्रश्न अति लघुत्तरीय में पूछा गया था तो आप दो तीन पॉइंट लिख सकते थे, जैसे कि कल कारखानों से निकला हुआ कचरा नदियों में प्रवाहित करना, दूसरा मृत जानवरों के शव को नदियों में प्रवाहित करना, इसके अलावा नाली कचड़ों को नदियों में प्रवाहित करना, ये कुछ महत्वपूर्ण कारण आप लिख सकते हैं। दसवां प्रश्न पूछा गया था, वसा को कितने समूहों में बांटा गया है? तो यह मुख्यतः दो समूहों में बांटा गया है। पहला संतृप्त वसा होता है, संतृप्त वसा नुकसानदेह होता है, A L D L cholesterol इसकी वजह से, संतृप्त वसा की वजह से बढ़ता है और इसकी सीमित मात्रा ही लेनी चाहिए, जैसे कि मक्खन हो गया, शुद्ध घी हो गया, वनस्पति घी हो गया, नारियल और ताड़ का तेल हो गया, ये सभी संतृप्त वसा के प्रमुख स्रोत हैं। वहीं बात करें दूसरा जो प्रकार होता है वो असंतृप्त वसा का होता है। असंतृप्त वसा कोलेस्ट्रॉल के एच डी एल अंश को बढ़ाती है, यह सीमित मात्रा में लेना ठीक होता है। असंतृप्त वसा को फिर से दो भागों में बांटा गया है, पहला एकल असंतृप्त वसा और दूसरा बहु असंतृप्त वसा। ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया था, दिए गए समीकरण को पूरा कीजिए। C A C O three plus two H C L, C A पर प्लस टू चार्ज होता है और सी ओ थ्री पर माइनस टू चार्ज होता है। प्लस आप देखिए एच पर प्लस चार्ज होता है और सी एल पर माइनस चार्ज होता है। तो देखिए प्लस का माइनस से संयोजन होता है, तो सी ए पर प्लस चार्ज था और सी एल पर माइनस चार्ज था, तो क्या हो जाएगा आपका सी ए सी एल टू यानी calcium chloride plus C O two plus H two O. आप फिर से सुन लीजिए, क्या क्या बनेगा? कैल्शियम क्लोराइड बनेगा, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और जल बनेगा, C A C L two plus C O two plus H two O. बात करेंगे लघुत्तरीय प्रश्नों की। बारहवां प्रश्न पूछा गया था, भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन में क्या अंतर है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। भौतिक परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, जबकि रासायनिक परिवर्तन में एक नया पदार्थ बनता है। और भौतिक परिवर्तन के दौरान रासायनिक गुण जो होते हैं उसमें परिवर्तन नहीं होता है, जबकि रासायनिक परिवर्तन में इसके जो भौतिक गुण होते हैं वो भी बदल जाते हैं। और इसके अलावा द्रव्यमान और रासायनिक संगठन में भी परिवर्तन नहीं होता है भौतिक परिवर्तन के दौरान, और रासायनिक परिवर्तन के दौरान द्रव्यमान और रासायनिक संगठन में परिवर्तन हो जाता है। और इसके अलावा आप अंतर लिख सकते हैं भौतिक परिवर्तन में कि बने नए पदार्थ से दोबारा पुराना पदार्थ प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन रासायनिक परिवर्तन के दौरान बने नए पदार्थ से दोबारा पुनः वही पुराना वाला पदार्थ प्राप्त नहीं किया जा सकता है। उदाहरण में आप लिख सकते हैं कि अगर भौतिक परिवर्तन की बात की जाए तो कागज़ का फटना, मतलब अगर कागज़ को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देंगे तो देखिए कागज़ की जो प्रॉपर्टी थी वो पहले भी कागज़ था और फटने के बाद भी वो कागज़ है, तो उसके भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, भौतिक और रासायनिक गुण में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ। लेकिन अगर रासायनिक परिवर्तन की बात की जाए तो दूध से दही का बनना, अब देखिए दही से आप पुनः दूध का निर्माण नहीं कर सकते हैं, और जो दूध की भौतिक संरचना थी या फिर उसका जो भौतिक गुण था या रासायनिक गुण था वह दही के भौतिक और रासायनिक गुण से अलग था। तो ये कुछ महत्वपूर्ण अंतर आप लिख सकते हैं। तेरहवां प्रश्न पूछा गया था, मृदा प्रदूषण के स्रोत एवं प्रभाव लिखिए। मृदा प्रदूषण के स्रोत में मुख्यतः स्रोत होता है आजकल कृषि में जो अत्यधिक खाद का उपयोग किया जा रहा है, इसकी वजह से मृदा प्रदूषित होती है। इसके अलावा साथ ही पॉलीथीन और ऐसे रासायनिक केमिकल्स का प्रयोग करना जो कि ज़मीन में बहुत सालों तक नहीं गलते हैं, उसकी वजह से भी मृदा प्रदूषित होती है। और मृत शवों को, जानवरों के मृत शवों को ज़मीन में गाड़ने की वजह से भी मृदा प्रदूषित होती है। इसके प्रभाव की अगर बात की जाए तो ये सभी चीज़ें जो मृदा प्रदूषण हो रही है उसकी वजह से जो उपज पैदावार होता है उस पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा नदियां जो प्रभावित होती हैं, जहाँ जहाँ मृदा प्रदूषण है वहाँ से अगर पानी होकर के बहेगा तो वो भी प्रदूषित हो जाएगा। तो ये कुछ प्रभाव आप लिख सकते हैं। चौदहवां प्रश्न पूछा गया था, मनुष्य के श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र आपसे पूछा गया था, आप इस प्रकार से कुछ बना सकते हैं। सबसे पहले नाक से वायु प्रवेशित करती है, उसके बाद से ग्रसनी से होते हुए श्वास नली से होते हुए फेफड़ों में ये वायु प्रवेशित करती है। आप इस प्रकार से कुछ नामांकित चित्र बना सकते हैं।
पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया था, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अंतर स्पष्ट कीजिए। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में अंतर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। कोशिका भित्ति की बात की जाए तो प्रोकैरियोटिक में होती है, जबकि यूकैरियोटिक में कोशिका भित्ति नहीं होती है। कोशिका कंकाल यूकैरियोटिक में होता है, जबकि प्रोकैरियोटिक में नहीं होता है। अंतःकोशिकीय झिल्ली तंत्र की बात की जाए तो प्रोकैरियोटिक में नहीं होती है, जबकि यूकैरियोटिक में होती है। केंद्रक की बात की जाए तो प्रोकैरियोटिक में सुस्पष्ट झिल्ली युक्त केंद्रक नहीं होता है, परंतु कोशिका के मध्य केंद्रकाभ होता है। वहीं अगर यूकैरियोटिक की बात की जाए तो सुस्पष्ट झिल्ली युक्त केंद्रक होता है। सोलहवां प्रश्न पूछा गया था, उत्तोलक क्या है, इसके प्रकार उदाहरण सहित समझाइए। परिभाषा की अगर बात की जाए तो उत्तोलक एक सीधी या फिर टेढ़ी दृढ़ छड़ होती है जो किसी भी निश्चित बिंदु के चारों ओर स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। इसमें मुख्यतः तीन पॉइंट्स होते हैं। पहला आलंब, जिसके सापेक्ष वो छड़ी या फिर दृढ़ छड़ जो है वो घूमेगी, ठीक है। दूसरा होता है आयास, आयास जो बल लगाया जाता है मनुष्य के द्वारा, और दूसरा होता है भार, जिस पर बल लगाया जाता है। अगर उत्तोलक के प्रकार की बात की जाए तो मुख्यतः तीन प्रकार का उत्तोलक होता है। पहला प्रथम श्रेणी के उत्तोलक, जिसके अंतर्गत जो आलंब होता है वो बीच में होता है भार और आयास के, इसका उदाहरण कैंची होता है। द्वितीय प्रकार के उत्तोलक की बात की जाए तो इसमें भार जो होता है वो बीच में होता है आलंब और आयास के। अगर इसके उदाहरण की बात की जाए तो कूड़ा उठाने वाली जो मशीन होती है उसमें आप देख पा रहे होंगे कि जो भार होता है वो बीच में रखा जाता है और बल जो लगाया जाता है साइड से लगाया जाता है, और जो पहिया होता है वो साइड में होता है, मतलब जिसके सापेक्ष वो घूम रहा है आलंब, ठीक है। इसी प्रकार से तृतीय श्रेणी के उत्तोलक की बात की जाए तो इसमें जो आयास होता है यानी जो बल लगाया जा रहा है वो आलंब और भार के बीच में लगाया जाता है। अगर इसके उदाहरण की बात की जाए तो चिमटा या फिर किसान का हल। चिमटा देखिए जिससे रोटी सेका जाता है उसमें आप बीच में पकड़ते हैं, यानी भार बीच में लगा रहे हैं, दूसरी तरफ भार यानी रोटी पर कार्य किया जा रहा है, और तीसरी तरफ आप देखेंगे आपके हाथ के पीछे साइड में आलंब, जिससे वो दोनों जो छड़ होती है वो जुड़ी होती है। तो रोटी सेंकने वाला चिमटा है वो तृतीय श्रेणी के उत्तोलक का उदाहरण है। सत्रहवां पूछा गया था निम्नलिखित के सूत्र एवं एक एक उपयोग लिखिए। पहला था विरंजक चूर्ण। देखिए विरंजक चूर्ण का जो रासायनिक नाम होता है वो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है और इसका रासायनिक सूत्र जो होता है सी ए ओ सी एल टू होता है। इसके उपयोग की बात की जाए तो यह कई रासायनिक उद्योगों में ऑक्सीकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह क्लोरोफॉर्म के निर्माण में भी प्रयोग किया जाता है। यह न सिकुड़ने वाली ऊन बनाने में भी प्रयोग किया जाता है। दूसरा पूछा गया था बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट होता है और इसके सूत्र की बात की जाए तो N A H C O three इसका रासायनिक सूत्र होता है। अगर इसके उपयोग की बात की जाए तो पेट में एसिडिटी को कम करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही इसके उपयोग आग बुझाने वाले यंत्रों में किया जाता है और खाने को सुपाच्य बनाने के लिए भी बेकिंग सोडा का यूज किया जाता है। तीसरा पूछा गया था धावन सोडा, इसे कपड़े धोने का सोडा भी बोला जाता है। इसके रासायनिक नाम की बात की जाए तो इसका रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट होता है और इसके रासायनिक सूत्र की अगर बात की जाए तो N A two C O three होता है और इसका उपयोग कपड़े धोने के उपयोग में धावन सोडा का प्रयोग किया जाता है। अठारहवां प्रश्न पूछा गया था, संतुलित आहार क्या है, मनुष्य के लिए संतुलित आहार क्यों आवश्यक है। संतुलित आहार का परिभाषा आप लिख सकते हैं, एक ऐसा भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में उपस्थित होते हैं उन्हें संतुलित आहार के नाम से जाना जाता है। साथ ही मनुष्य के लिए संतुलित भोजन आहार बहुत ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि यह शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे मनुष्य के अंदर रोगों से लड़ने की क्षमता में वृद्धि होती है। इसके अलावा शरीर में विभिन्न प्रकार के प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट और विभिन्न पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जिसकी कमी की वजह से उस मनुष्य कुपोषित हो सकता है। तो इन सबसे बचने के लिए संतुलित आहार उत्तम उपाय होता है। इसके अलावा मनुष्य के सर्वांगीण विकास, जिसमें मानसिक, शारीरिक और बौद्धिक विकास के लिए संतुलित आहार बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण उपयोग आप लिख सकते थे। दोस्तों यहाँ पर आपका 19 बैच का सेकंड सेमेस्टर विज्ञान का पूरा प्रश्न पत्र सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही DELED 2017 BATCH और DELED 2018 BATCH और DELED 2019 BATCH के सेकंड सेमेस्टर के सारे पेपर के डेडिकेटेड प्लेलिस्ट के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। तो इस वीडियो के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।